मद्यप्रोदेश के मुख्य निर्वाचन वद्धिकारी वियल कांतराव ने सौमवार को प्रेस कॉंफरेंस पे कहा कि 31 जुलाई 2018 से 7 सितंबर तक 31,75,048 आवे दन प्राप्त हुए हैं इनका निराकरण कर 27 सितंबर को निर्वाचन नामावली का अंतिम प्रकाशन किया जाएगा इन में इन फॉर्मों को एक एक करके जाँच करके इनका निराकरण करते हुए इन में से कुछ फॉर्म रिजेक्ट होंगे कुछ फॉर्म एक्सेप्ट करते हुए इनका जो अंतिम जो अंकडे हैं वो हम 27 सितंबर को देंगे उस बाइटक में जिलों में प्रिंटेड कॉपी दी जाएगी उस जिले की मद्दाता सुची की और यहां पर हम पूरे मद्देश का मद्दाता सुची एक सीडी में हम सातों जो रिकागनाइजड प्रिटिकल पार्टी से उनको देंगे जो फार्म आये हैं इनमें नाम जोडने के लिए 16,72,805 है और नाम काटने के लिए 7,43,489 है और जो डीटेल्स नाम में या एड्रेस में संचोदन करने के लिए 6,52,086 फार्म आये हैं और जो एक ही विदानसापा क्षेत्र में एक महले से दूसरे महले जाने में जो संचोदन होता है उस प्रकार का 1,66,63 है और हमें ये भी खुशी की बात है कि इस बार पांच आवेदन फार्म आये हैं अप्रवासी, मद्दप्रदेशी, मिरवाचक, मिरवाचकों का वो पां पांच पहले से हैं और पांच आवेदन हो रहा हैं तो इस प्रकार 31,75,048 फार्म हमें प्राप्त हुए हैं इनका निराकरन का जो विवरन हम सता इसको देंगे लेकिन जो जो फार्म प्राप्त हुए हैं इनका जिले वार संक्या हमने आपको अभी वित्रित की हैं आप ज़्यादा फॉर्म प्राप्त हुए इंदर जिले में और जो नाम और पते में संश्वधन का सबसे ज़्यादा गुना जिले में प्राप्त हुए हैं और एक विदान सभा में जो एक महले से दूसरे महले में जाने वाले वोटर से उस प्रकार के सबसे ज़्यादा फॉर्म बिंड जलेके हैं ये जो फॉर्म प्राप्त हुए है इससे हमारी उम्मीद ये है कि जो हमारी जंडर रेशो है वो 905 से 917 तक पहुंच जाएगा जैसे जंगर्णा में जंडर रेशो होता है कि हजार पुर्षों के बीच में कितने मैला हैं जैसे मद्दप्रदेश में 2011 के सें पुरुष वोटरों के बीच में कितने मैला हैं ये जब 31 जुले को प्रकाशित हुआ था हमारा मद्दात सूची तब ये 905 था थोड़ा सा जो जनसंक्या किसाब से थोड़ा कम था अब ये जो पुनरिक्षन का कार्य हुआ है और सभी जिलों ने जंडर रेशो को पुरुआ मैनने तन मालविये के साथ आकाश सूनी की रिपूर्ट